हेलो बच्चों, माई सेल्फ RAJAN SIR. आप में से कई बच्चे जानते भी होंगे मुझे, आ, कई बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं जो पहली बार आ, देख पा रहे होंगे मुझे। बच्चों आज आपका फर्स्ट डे है 9th का और मैथ्स की क्लास है आज आपकी, फर्स्ट क्लास है आपकी। बेटा मैथ्स को पढ़ने का क्या मेथड है? मैथ्स को ना एंटरटेनमेंट से पढ़ो, उसे ऐसा समझो कि आप उसे रियल लाइफ में ना इस्तेमाल कर सको। सो, हम मेरा मेथड यही है कि एक फ्रैंक वे में आपको समझाया जाए मैथ, ताकि आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए। कोई डाउट्स हो तो आप बेहिचक होकर कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपको वो डाउट्स जो है वो क्लियर कर सकूं। ठीक है बेटा। सो, मुझे, मैं अपने बारे में बता दूं, ये 2020 में मेरे 18 साल हो चुके हैं टीचिंग फील्ड में। हजारों बच्चे पढ़ के जा चुके हैं और अभी हजारों बच्चे पढ़ रहे हो आप एक साथ। बेटा मैथ्स को पढ़ने के लिए ना पहले तो दिमाग में ये चीज बिठा लो कि ये बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है, सबसे ज्यादा मजा आता है और इतना मजा आता है कि बस मन करता है मैथ्स ही करते रहो। तो क्यों ऐसा? पहले मैथ्स पढ़ने का एक मेथड समझो। मैथ्स को दो हिस्सों में पढ़ेंगे हम। पहला मेथड, पहले रूल समझेंगे। रूल क्यों समझेंगे? ताकि जो NCERT के क्वेश्चन है केवल वो ना कर पाए हम, NCERT प्लस बाहर से भी अगर कोई क्वेश्चन आए ना तो हमसे बहुत इजी तरीके से कर जाए, क्योंकि हमने रूल समझा है। ठीक है। दूसरा, जब रूल समझ में आ जाए तो उसको अप्लाई करना है। तो दो चीज आपको समझना है। पहले रूल्स, मैं हर वीडियो में पहले आपको रूल्स समझाऊंगा, देन उसके बाद एक्सरसाइज कराऊंगा। तो पहले आप शुरू के जो 5 से 7 मिनट का वीडियो है उसे गौर से देखना, उसके बाद वीडियो नहीं भी देखोगे तो फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि आपको रूल्स आ गए। तो सबसे पहले पहले एक्सरसाइज का रूल्स लिखिए, रूल नंबर 1। पहले एक्सरसाइज का रूल नंबर 1, मैं आपको कुछ नंबर सिस्टम बता रहा हूं। लिखिए नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम, वैसे तो बहुत सारे नंबर सिस्टम है, जैसे जैसे आपके क्लास का लेवल बढ़ेगा नंबर सिस्टम बढ़ते जाएंगे, बट क्योंकि आप 9th स्टैंडर्ड में हो तो उसके हिसाब से मैं आपको 5 नंबर सिस्टम बताऊंगा। लिखिए संख्या पद्धति। हिंदी मीडियम अगर आप हो तो लिखो संख्या पद्धति। ठीक है बेटा। लिखो पहला नंबर सिस्टम का पहला रूल समझो, पहले पहले रूल्स पे फोकस करो। पहला नंबर है बेटा नेचुरल नंबर। सबसे पहले क्या याद रखना है? नेचुरल नंबर, हिंदी में बोलते हैं प्राकृतिक संख्या। बेटा नेचुरल नंबर वो नंबर होते हैं जो 1 से स्टार्ट होता है, 1 2 3 and so on. Number system की बात हो तो आप याद रखिए जो 1 से स्टार्ट हो। जो आपके पास घर में पैसा है ना, वो भी एक नेचुरल सिस्टम है, क्योंकि वो पॉजिटिव है, वो पॉजिटिव पैसा है। आपके, आपने जो सेविंग करी है वो न, वो नेचुरल नंबर है, वो पॉजिटिव फॉर्म में है। दूसरा बात करते हैं वोल नंबर। वोल नंबर जिसे हम बोलते हैं पूर्ण संख्या। पूर्ण संख्या क्या होती है? नेचुरल नंबर में, ये जो नेचुरल नंबर में अगर उसमें जीरो ऐड कर दिया जाए, यानी जीरो भी शामिल कर लिया जाए, तो 1 2 3 एंड सो ऑन, ये बन गया वोल नंबर। ये तो वो लोग थे जिनके पास बहुत सारा पैसा है, थोड़ा बहुत पैसा है, पॉजिटिव पैसे में चल रहे हैं, उनके पास पैसा है, वो नेचुरल सिस्टम में है।
समाज में कुछ ऐसे लोग भी हैं जिन पे बिल्कुल पैसा नहीं है, जीरो है तो हमारे समाज में ना, उन्हें हमने शामिल कर लिया अपने में, तो वो क्या बन गए? होल नंबर। क्लियर हो गया। नेचुरल नंबर जिन पे पैसा है, होल नंबर जिन पे बिल्कुल पैसा नहीं है, जीरो है, लेकिन उन्होंने किसी से लोन नहीं ले रखा, उधार नहीं है उनके पे, तो जीरो वाले भी हमने शामिल कर लिए, वो हो गए होल नंबर। ठीक है, अब आते हैं बच्चों इंटीजर्स। तीसरा आता है इंटीजर्स, इसे बोलते हैं पूर्णांक। अब ये पूर्णांक क्या होता है? इंटीजर्स होते हैं नेगेटिव एंड पॉजिटिव सारे नंबर, जैसे dot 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 minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three. Integers में सारे नेगेटिव नंबर आते हैं और सारे पॉजिटिव नंबर आते हैं, यानी ये पैसे वाले भी आ गए, जिस पे कुछ नहीं था वो भी आ गया, और वो लोग भी शामिल हो गए जिन पर लोन चल रहा है, जो उधार में चल रहे हैं, वो सब किसमें शामिल हो गए? वो सब हो गए इंटीजर। तो नेचुरल नंबर में वन से शुरू होता है, होल नंबर जीरो से स्टार्ट होता है, इंटीजर माइनस से प्लस के सारे नंबर पॉइंट को छोड़कर, पॉइंट में नहीं आएगा, वो डेसिमल नंबर हो जाएगा। फोर्थ, अब आएंगे बेटा रैशनल नंबर, और यही है हमारे सिलेबस का मेन पार्ट, रैशनल नंबर। आपको याद नहीं होगा, मैं आपको थोड़ा सा याद दिला रहा हूं, जब आप एट्थ क्लास में थे आपका फर्स्ट चैप्टर याद करो आप, आज अपनी बुक खोल के देख लेना, यही था रैशनल नंबर, आपका पहला चैप्टर था एट्थ का। कोई बात नहीं, आपने आपको नहीं पता तो कोई इशू नहीं है, मैं ये मान के ही चलता हूं कि आपको नहीं पता, आता है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पता तो सीखिए। रैशनल नंबर हिंदी में बोलते हैं बेटा परिमेय संख्या। ये परिमेय संख्या क्या होती है? रैशनल नंबर होते हैं बेटा जिनको हम p अपॉन क्यू में लिख सकें, q must not equal to zero, यानी वो सभी नंबर जो अपॉन में लिखा जा सकता है, जो अपॉन में लिखेंगे वो होंगे रैशनल नंबर। बस q जीरो नहीं होना चाहिए, नीचे की संख्या जीरो नहीं होना चाहिए। एग्जाम्पल देखो, मैं कहता हूं two upon three rational number है, अपॉन में लिखा हुआ है। माइनस टू अपॉन में थ्री, ये भी रैशनल नंबर है क्योंकि अपॉन में, नेगेटिव पॉजिटिव देखना ही नहीं है। थ्री ये भी रैशनल नंबर है क्योंकि अपॉन में लग गया। टू ये भी रैशनल नंबर है क्योंकि ये भी अपॉन में वन आ जाएगा। क्या जीरो रैशनल नंबर है? Yes, zero is also rational number क्योंकि इसके अपॉन में भी क्या लगा दोगे, वन, तो ये भी एक रैशनल नंबर है। क्या थ्री अपॉन जीरो एक रैशनल नंबर है? नहीं, यही तो मैंने आपको सिखाया था, अपॉन में क्यू, क्यू मतलब अपॉन, डेनोमिनेटर जीरो नहीं होना चाहिए, अपॉन में जीरो, ये रैशनल नंबर नहीं है, इसे नॉट डिफाइंड बोलते हैं। हालांकि बस आप याद रखो अपॉन में जीरो हो गया तो ये रैशनल नंबर नहीं है। नेचुरल, होल, इंटीजर, रैशनल, और लास्ट कौन बचा बेटा? इरेशनल। लास्ट आप याद करोगे इरेशनल, मैं आगे भी बताऊंगा, यही टॉपिक है आपका मेन। लिखिए इरेशनल, इरेशनल नंबर, कॉपी में भी नोट करना बेटा, अपरिमेय संख्या।
अपरिमेय संख्या। अब ये इरेशनल नंबर क्या होता है? रैशनल नंबर तो वो हो गया जो अपॉन में लिख सकते हैं, तो इरेशनल कौन होगा? जो अपॉन में नहीं लिख सकते। जैसे जो अपॉन में नहीं लिख सकते, जो p अपॉन q के फॉर्म में नहीं होगा, जैसे under root two, under root three, under root five, इनकी वैल्यू को p अपॉन q में नहीं लिख सकते, इसलिए ये इरेशनल नंबर है। ठीक है बेटा, rational number which can be written in the form of p upon q, irrational number which can not be written in the form of p upon q। Clear है? पांच टाइप के नंबर आपको पहले याद रखना है। ये था रूल नंबर फर्स्ट। कोई भी पूछ सकता है आपसे, इंटरव्यू वगैरह में पूछते हैं, कोई घर में पूछ सकता है आपसे, तो आपको तैयार रहना है, तैयार रहना है जवाब देने के लिए। आप अपने आप को ऐसा बनाइए, तैयार रखिए जवाब देने के लिए। आप पढ़ रहे हो ना चैप्टर का नाम, आपने चैप्टर का नाम देखा ना, चैप्टर का नाम क्या था? चैप्टर का नाम है नंबर सिस्टम। तो सबसे पहले पता तो हो नंबर सिस्टम में आता क्या है, तो ये पांच चीजें आती है। क्लियर हो गया नाइन्थ स्टैंडर्ड पे। आगे आते हैं रूल नंबर टू पे। अपनी कॉपी में लिख लो पांचों नंबर। रूल नंबर टू पे आओ बेटा, रूल नंबर टू लिखो, कॉपी में लिखो rule number two. Rule number two क्या है हमारा? रूल नंबर टू है बेटा हमारा फाइंड रैशनल नंबर। अब ये रैशनल नंबर फाइंड कैसे होता है? परिमेय संख्या ज्ञात करना, परिमेय संख्या ज्ञात करना। अभी मैं आपको शॉर्ट में बता रहा हूं क्योंकि रूल है, बाकी जब मैं क्वेश्चन कराऊंगा तो मैं आपको एग्जैक्ट तरीका बताऊंगा, प्रेजेंटेशन बताऊंगा। मैं आपसे कहता हूं कि टू एंड थ्री, दो और तीन के बीच में, दो और तीन के बीच में पांच परिमेय संख्या निकालो, फाइव रैशनल नंबर निकालो। टू एंड थ्री के बीच में हमें पांच नंबर निकालने जी रैशनल। आप कहोगे सर जी कैसे बात करो यार, टू और थ्री के बीच में तो कोई नंबर नहीं है। मैं कह रहा हूं ना, टू और थ्री के बीच में पांच छोड़ो, आप पांच हजार, पांच लाख, पांच करोड़, पांच मिलियन, अरब सब फाइंड हो सकता है जी। जी हाँ, तरीका तरीका समझो क्या है। देखिए टू एंड थ्री के बीच में फाइव रैशनल नंबर कैसे आएगा। पहले लिख लो टू अपॉन में वन, फिर लिख लो थ्री अपॉन में वन, जिसके बीच में फाइंड करना उन दोनों को लिख लो अपॉन में वन लगा के। ठीक है जी, कितने नंबर फाइंड करने हैं? फाइव। तो एक नंबर एक्स्ट्रा अपनी तरफ से एक नंबर आपको एक्स्ट्रा लेना है। तो पांच रैशनल नंबर निकालना है ना, तो एक ज्यादा ले लो, multiply six, multiply six, multiply six, multiply six. ठीक है बेटा। अच्छा बताओ, अगर यहां पे दस रैशनल नंबर निकाल ले तो क्या करते? वेरी गुड, इलेवन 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 इलेवन, समझ में आ गया? ऐसे ही अगर मान लो यहां पे होता, मैं कहता हूं सिक्स रैशनल नंबर निकालो तो क्या करते? हाँ शाबाश, सेवन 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 सेवन। अरे भाई साहब बहुत कमाल, बहुत बढ़िया। जितने रैशनल नंबर पूछेगा उससे हमें एक नंबर ज्यादा लेना है। क्लियर हो गया? तो आपको पांच पूछ रहा था, आपने छह से मल्टीप्लाई कर दी, मल्टीप्लाई करो ट्वेल्व अपॉन में सिक्स, एटीन अपॉन में सिक्स। अब हमें क्या निकालना है? हमें निकालना है five rational number, five rational number, पांच परिमेय संख्या, पांच परिमेय संख्या निकालना है। किनके बीच? बारह और अट्ठारह के बीच में, ट्वेल्व और एटीन के बीच में। तो ट्वेल्व एटीन के बीच में जो जो आता लिखते जाओ, टेंशन फ्री। क्या क्या आ गया? Thirteen upon six, फोर्टीन अपॉन में सिक्स, फिफ्टीन अपॉन में सिक्स, सिक्सटीन अपॉन में सिक्स और सेवनटीन अपॉन में सिक्स। आपसे क्या पूछा था? ट्वेल्व और एटीन के बीच में, तो थर्टीन, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन हो गया ना। ऐसे ही मिलियन निकल सकते हैं। मैं चलो आ, आज पूछ लेता हूं आपसे कि दो और तीन के बीच में सौ रैशनल निकालो, क्या करोगे? वेरी गुड। अगर सौ पूछ रहा हूं तो आप क्या करोगे? एक सौ एक, एक सौ एक सबसे मल्टीप्लाई हो जाएगी, one zero one, one zero सबकी मल्टीप्लाई कर दोगे, हंड्रेड नंबर आ जाएगा। तो ऐसे किसी भी नंबर के बीच में रैशनल नंबर पूछे तो ये तरीका होता है, जितने रैशनल नंबर पूछ रहा है उससे एक ज्यादा नंबर लेके मल्टीप्लाई कर लो, आप रैशनल नंबर इजी निकालोगे। ये हो गए रूल। रूल्स क्यों बताए सर आपने? रूल्स इसलिए बताए कि केवल हमें एनसीईआरटी क्वेश्चन नहीं करने हैं। कल को अगर एनसीईआरटी से बाहर का कोई क्वेश्चन आ गया, आपके टीचर ने पूछ लिया, तो आप क्या आंसर दोगे? क्या कहोगे? सेवा में श्रीमान मुझे सिर्फ एनसीईआरटी आती है, मैं बाहर का क्वेश्चन नहीं करूंगा, वो जी मेरे बस में नहीं, वो सर जी ने मुझे नहीं सिखाया जी। नहीं बोल सकते ना आप ऐसा। इसलिए रूल सीखिए ताकि बाहर के क्वेश्चन भी कर सकें। ठीक है बेटा, अब आते हैं क्वेश्चन नंबर पहले पर, एक्सरसाइज 1.1। आइए बेटा लिखो पहला क्वेश्चन, देखो निकालो किताब निकालो। फर्स्ट क्वेश्चन एक्सरसाइज 1.1 का पहला क्वेश्चन, देखिए आपसे क्या कह रहा है। फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है बेटा, is zero a rational number? क्या जीरो परिमेय संख्या है? आंसर क्या दोगे? यस। अभी मैंने आपको बताया था ना, जीरो रैशनल नंबर है या नहीं है? है ना, अभी आपको बताया था। क्यों? शाबाश, अपॉन में वन लिख सकते हैं, अपॉन में वन लिख दिया। ठीक है बेटा, बच्चे ने सही जवाब दिया। अब देखिए, can you write in the form of P upon Q? क्या जीरो को हम पी अपॉन क्यू में लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। कैसे लिखो बताओ? हाँ अरे ये तो ना वेरी गुड, अपॉन में वन हो गया। ठीक है, बिल्कुल मजे से पढ़ो, बोरिंग नहीं चाहिए जी। बच्चा बोर हो रहे हो तो अपना कहीं और पढ़ लो जी, मैं बिल्कुल एंटरटेनमेंट वाला चाहिए ताकि मैं भी बोर ना हो ना। मैं मैं भी बोर हो गया तो मैं भी थक जाऊंगा भाई। बिल्कुल एंटरटेनमेंट पढ़ो, फुल एनर्जी, मस्त में पढ़ो मैथ। नहीं समझ में आया तो पूछो ना, दिक्कत क्या है, पूछ लो कि भैया ये बता दो जरा, मैं बताऊंगा आंसर। क्वेश्चन नंबर टू पे आ जाओ। समझ में आ गया, जीरो रैशनल नंबर है, अपॉन में वन लिख सकते हैं। Find six rational number between three and four. कह रहा है थ्री एंड फोर, ठीक है जी, इनके बीच में सिक्स रैशनल नंबर निकालो। तीन और चार के बीच, तीन और चार के बीच छह रैशनल नंबर निकालो। रूल समझाया था ना आपको, क्या करोगे बताओ? थ्री अपॉन में वन और फोर अपॉन में वन, कितने रैशनल निकाले? सिक्स। तो एक नंबर एक्स्ट्रा ले लो बेटा, कितने नंबर लोगे? सिक्स के बाद सेवन, तो multiply seven multiply seven multiply seven multiply seven, बताओ क्या आएगा बेटा? ये आ गया आपका ट्वेंटी वन, अपॉन में आ गया सेवन, ये आ गया ट्वेंटी एट और अपॉन में आ गया सेवन। अब आपसे पूछ क्या रहा है? आपसे पूछ रहा है six rational number, six rational number, Hindi में क्या पूछ रहा है? छह परिमेय संख्या, छह परिमेय संख्या, सिक्स रैशनल नंबर किसके बीच में? ट्वेंटी वन और ट्वेंटी एट के बीच में। तो ट्वेंटी वन और ट्वेंटी एट के बीच नंबर बोलते जाओ, बोलो ट्वेंटी टू अपॉन सेवन लिख दो, ट्वेंटी थ्री 24, 25, 26, 27, ठीक है जी। 21 और 28 के बीच में लिख दो जी, 6 नंबर लिख दो, जितने नंबर आपको फाइंड करने उसे एक नंबर एक्स्ट्रा ले लो, मल्टीप्लाई, सो सिंपल, घबराना नहीं है बिल्कुल भी। क्लियर हो गया, नोट डाउन कर लिया आपने। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, रूल नंबर क्वेश्चन नंबर 3 पढ़िए। क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 3 पढ़िए जी। क्वेश्चन नंबर 3 क्या कह रहा है, क्वेश्चन नंबर 3 क्या रहा है बेटा, find 5 rational number between 3/5 and 4/5। तीन बट्टे पांच और चार बट्टे पांच अपॉन, इनके बीच में हमें निकालने हैं जी 5 रैशनल नंबर। कितने रैशनल निकालने हैं जी, इनके बीच में 5 रैशनल नंबर निकालने हैं। अरे भाई साहब 5 क्या 50 पूछ लेते, क्या दिक्कत थी, 51 से मल्टीप्लाई कर लेते हम तो। अब आपसे पूछ क्या रहा है 5 रैशनल नंबर, तो बताओ क्या करोगे, 3/5 लिख लो, 4/5 लिख लो, कितने रैशनल नंबर पूछ रहा है, 5, एक नंबर एक्स्ट्रा ले लो, क्या लोगे, हाँ 6 मल्टीप्लाई 6 मल्टीप्लाई 6 मल्टीप्लाई 6, मल्टीप्लाई करो जी, 18 अपॉन में 30, ये आ गया 24 अपॉन में 30। ठीक है बेटा, क्लियर है। अब पूछ क्या रहा था आपसे, पूछा जा रहा था आपसे 5 रैशनल नंबर, 5 रैशनल नंबर, हिंदी में क्या लिखोगे, 5 परिमेय संख्या, 5 परिमेय संख्या किसके बीच पूछ रहा है, 5 परिमेय संख्या, 18 और 24, 18 और 24 के बीच में, तो 18 और 24 के बीच में लिखो, 19 हो गया एक तो, 20 हो गया आपका, 21 आ जाएगा आपका, 22 और 23। देखो 1 2 3 4 5, क्लियर है। तो 18 और 24 के बीच में 5 रैशनल नंबर हमने फाइंड कर लिया। ये था क्वेश्चन नंबर 3। क्वेश्चन नंबर 4 पे देखो, सिंपल था ना, 5 पूछ रहा था, 6 से मल्टीप्लाई कर दो, आगे आंसर। तरीका, प्रेजेंटेशन ऐसे रखना पेपर में, एग्जाम में, तरीका सीखो, ये नहीं कि आंसर ऐसे लिख दिया, नहीं, तरीके से लिखना बेटा, मेथड, मेथड सीखो बढ़िया से, कोई चीज नहीं है पूछ लेना, लेकिन मेथड अच्छे से रखना। क्वेश्चन नंबर 4 पढ़ो, क्वेश्चन नंबर 4 क्या कर रहा है, state whether the following statement are true and false. आपसे कह रहा है कि ये जो स्टेटमेंट है ये सही है या गलत है, एक तो ये पहचानना है और गिव रीजन, आपको रीजन भी देना है। तो पहला पार्ट देखो, फोर्थ का पहला पार्ट कह रहा है every natural number, every natural number is a whole number, every natural number is a whole number. प्रत्येक प्राकृतिक संख्या, प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। प्रत्येक प्राकृतिक संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। अब बताओ नेचुरल नंबर क्या बताया था, नेचुरल नंबर क्या बताया था आपको, नेचुरल नंबर होता है 1 से लेकर इंफिनिटी तक, और होल नंबर क्या होता है 0 से लेकर इंफिनिटी तक। तो कह रहा है हर एक नेचुरल नंबर, हर एक नेचुरल नंबर, ये वाला नंबर होल नंबर में भी आता है क्या? हाँ आता है ना, देखो ना, हर एक नेचुरल नंबर जो है वो होल नंबर में भी तो आ रहा है, तो इसलिए इसका आंसर लिखेंगे ट्रू। क्या लिखेंगे बेटा? ट्रू।
कि हर एक नेचुरल नंबर होल नंबर में आता है। आप चाहो तो रीजन भी लिख सकते हो, because every natural number is a whole number, प्रत्येक नेचुरल नंबर एक होल नंबर भी होता है। बाकी आप ट्रू लिख दोगे क्योंकि वन मार्क्स में ही आता है, तो ट्रू एंड फॉल्स में भी आंसर दोगे तो काम बन जाएगा। सेकंड पार्ट देखो, इसका सेकंड पार्ट क्या कह रहा है बेटा, सेकंड पार्ट देखो जल्दी से। सेकंड पार्ट आपसे कह रहा है बेटा, एवरी इंटीजर, सारे पूर्णांक integer is a whole number, सारे इंटीजर एक होल नंबर होते हैं, प्रत्येक पूर्णांक एक पूर्ण संख्या होती है। चलिए आइए देखते हैं होती है नहीं होती। बताइए इंटीजर क्या बताया था? इंटीजर थे minus one, minus two, minus three और सारे प्लस के भी नंबर थे, माइनस के सारे नंबर, प्लस के सारे नंबर। और होल नंबर में कौन आता है? Zero, one, two and so on. तो क्या सारे इंटीजर, क्या सारे इंटीजर होल नंबर है? नहीं ना। क्या सारे इंटीजर, माइनस के कहां है भाई, नहीं है ना। तो सारे इंटीजर होल नंबर नहीं होते। तो क्या लिखोगे आंसर? फॉल्स। एग्जाम्पल भी लिख दोगे, जैसे आपने लिख दिया माइनस तीन, माइनस तीन एक इंटीजर है, माइनस तीन एक इंटीजर है, लेकिन ये होल नंबर तो नहीं है ना बेटा, तो इसलिए ये फॉल्स स्टेटमेंट है। क्लियर हो गया? नेक्स्ट देखो third part, third part last है आपका पहले एक्सरसाइज का, पहले एक्सरसाइज का लास्ट पार्ट है बेटा। Every rational number is a whole number, प्रत्येक परिमेय संख्या, प्रत्येक परिमेय संख्या एक पूर्ण संख्या होती है। अभी पता लग जाएगा जी होती है नहीं होती, टेंशन क्या है, अभी पता लग जाएगा। रैशनल नंबर में क्या आता है जी? टू अपॉन में थ्री, फोर अपॉन में फाइव, माइनस टू अपॉन में थ्री एंड बहुत सारे नंबर आते हैं जी। और जी होल नंबर में क्या आता है? होल नंबर में आता है केवल zero, one, two, three and so on. अब बताओ क्या सारे रैशनल नंबर आए होल नंबर में? क्या सारे ये आ रहे क्या? ये, ये आया माइनस का आ सकता है क्या यहाँ? नहीं आ सकता ना, इसलिए आंसर क्या लिखोगे? फॉल्स। और रीजन देना चाहो तो दे दो, माइनस टू अपॉन थ्री जो है वो एक रैशनल नंबर है, minus two upon three is a rational number but not a whole number. Minus two upon three एक परिमेय संख्या तो है लेकिन ये पूर्ण संख्या नहीं है, इसलिए आंसर फॉल्स लिखेंगे, असत्य लिखेंगे। क्लियर हो गया? रीजन भी पता होना चाहिए, जो आप कर रहे हो उसका रीजन भी पता होना चाहिए, ठीक है। तो ये आपका पहला एक्सरसाइज था बेटा। कोई भी डाउट्स हो, कोई चीज समझ में नहीं आए आप पूछ लेना, ठीक है। तो कुछ समझ में नहीं आया तो पूछ लेना बेटा, ठीक है, नोट कर लो।